जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour channel पर। जितने भी विद्यार्थी का लगातार कहना था कि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जो लगातार कमेंट कर रहे थे कि दरोगा का सेट सर चालू किया जाए, तो आज से रात के ग्यारह बजे डेली आपका दरोगा का सेट चलेगा, एक सेट प्रैक्टिस, यानी बिहार एस आई को लेकर, पी टी को लेकर, और महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा ये अब लगातार चलेगा, इसलिए आप लोग जो भी इच्छुक हैं कि उनको दरोगा बनना है तो आप जुड़ जाएं और एक सेट डेली लगाने का प्रयास करें ताकि इससे आपको लाभ मिल सके। चलिए पहला प्रश्न क्या है देखेंगे। पहला प्रश्न है, गोविंद चंद्र गढ़वाल की रानी कुमार देवी ने धर्मचक्र जिन विहार कहाँ बनवाई थी? यानी कि गढ़वाल की रानी कुमार देवी धर्मचक्र जिन विहार कहाँ बनवाई थी उसके बारे में बताना है। तो उन्होंने सारनाथ में बनवाया था, ये आंसर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट प्रश्न है दो नंबर, निम्नलिखित में से किस स्थान की यात्रा बुद्ध ने नहीं की थी? बुद्ध ने किस स्थान की यात्रा नहीं की थी, किस जगह की? तो उज्जैनी की नहीं की थी, बाकी सभी जगह बुद्ध जी गए थे। नेक्स्ट है, वैदिक नदी कुंभा का स्थान निर्धारित होना चाहिए, कहाँ पे है वैदिक नदी कुंभा, ये आपसे पूछा जा रहा है तीन नंबर, तो अफगानिस्तान में है, ये याद रखेंगे। यदि आप B S S C C G L वाले भी हैं तो इस प्रश्न को देखेंगे, आपका भी सेट प्रैक्टिस अब चालू हो जाएगा, क्योंकि एक कुछ डिस्कशन ऑफलाइन चल रहा था, अब ऑनलाइन भी आप लोगों को मिलेगा जो आपसे बोला गया था। चलिए आगे बढ़िए। चार नंबर प्रश्न क्या कह रहा है इसे समझें। चार नंबर प्रश्न कह रहा है, किस शिलालेख अभिलेख में अशोक बौद्ध बौद्ध धम्म और संघ के प्रति विश्वास प्रकट करता है? कौन सा शिलालेख, चार नंबर प्रश्न को बताएंगे, तो भाबरू लघु शिलालेख उनके प्रति करता है। चलिए आगे देखिए, पांच नंबर में क्या कह रहा है, कह रहा है वह शासक जिसने साहित्य और कला के क्षेत्र में सर्वाधिक योगदान दिया था। पांच नंबर प्रश्न कह रहा है कौन सा दिया था, तो परमार भोज ने दिया था, डी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए छः नंबर आते हैं। छः नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन चोलों के सिक्के पर उत्कीर्ण नहीं है? किसका उत्कीर्ण नहीं मिला था? मत्स्य मिला था, धनुष मिला था, चीता मिला था, लेकिन हाथी नहीं मिला था। सुप्रसिद्ध कृति तबकत ए अकबरी की रचना किसने की? अकबरी की रचना किसने की बताइए सात नंबर प्रश्न का, तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती मोइनुद्दीन अहमद ने किया था। निजाम ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद ने, ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद यानी कि ए नंबर आंसर होगा। आठ नंबर प्रश्न देखेंगे, कह रहा है दक्षिण में बहमनी राज्य का संस्थापक कौन था? दक्षिण में बहमनी राज्य का तो हसन गंगू यानी कि बी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं नौ नंबर, कह रहा है सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव से किस युद्ध में पराजित हुआ? सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव से किस युद्ध में, तो प्लासी के युद्ध में पराजित हुआ। I C C T twenty cricket विश्व कप दो हज़ार इक्कीस का खिताब किसने जीता? दो हज़ार इक्कीस का खिताब किसने जीता? तो ऑस्ट्रेलिया, याद रखेंगे। चलिए, समलैंगिक विवाह को मान्यता देने वाला अंतिम पश्चिमी यूरोपीय देश कौन बना? समलैंगिक विवाह को मान्यता तो स्विट्जरलैंड आपका हो जाएगा। आगे देखते हैं, बारह नंबर कह रहा है अब भारत के किस किसान ने सदाबहार नामक आम की नई किस्म को विकसित किया? सदाबहार ये कौन सा किसान विकसित किया? तो ये आपका श्री किशन सुमन जी, श्री किशन सुमन। नेक्स्ट है आ, किस राज्य की जुड़िमा राइस वा, वाइन को जी I tag प्रदान किया गया? जुडी जुडिमा किस राज्य के जुडिमा राइस वाइन को मिला है जी I tag? तेरह नंबर, तो ये आपका असम होगा। नेक्स्ट है टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन बन गए? चौदह नंबर प्रश्न का आंसर तो विराट कोहली थे। निम्नलिखित में से किस तिथि को मुस्लिम लीग ने सीधी कार्रवाई दिवस मनाना शुरू किया? तो आप देखें कुछ करंट ऐसा भी होगा, चूंकि इक्कीस का है तो उसे आप देखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पंद्रह नंबर प्रश्न आप बताइए, तो ये आपका सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को। नेक्स्ट आते हैं, आ, किसी भी प्रश्न में यदि आपको डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करेंगे। सौ प्रश्न होगा और एकदम जो भी प्रश्न आप देख रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। निम्नलिखित घटनाओं का सही कालक्रम के अनुसार सजाएं, सोलह नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, तो ये आपका हो जाएगा डी नंबर, यानी कि साइमन कमीशन। उसके बाद गांधी इरविन समझौता हुआ था और तब क्रिप्स मिशन, तब देश का विभाजन हुआ। सत्रह नंबर भी यही सेम क्वेश्चन है, कह रहा है निम्नलिखित में से आंदोलन का सही कालक्रम क्या है? सत्रह नंबर आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है, तो आपका हो जाएगा सी नंबर, यानी सबसे पहले खिलाफत आंदोलन, उसके बाद असहयोग आंदोलन और उसके बाद आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन और तब भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है अठारह नंबर में कह रहा है सत्रह सौ पैंसठ में इलाहाबाद की संधि किसके मध्य हुई? यदि आप चाहते हैं कि इसका संपूर्ण विश्लेषण दिया जाए तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, तो इसको शुरू किया जाएगा। अठारह का हो जाएगा शाह आलम, रॉबर्ट क्लाइव और शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला याद रखेंगे। उन्नीस नंबर प्रश्न कह रहा है किस मौलवी मौलवी ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को जिहाद यानी धर्म युद्ध की संज्ञा दी? कौन सा मौलवी था जिसने दिया था? तो अहमद तुल्ला, अहमदुल्ला याद रखेंगे, अहमदुल्ला। चलिए नेक्स्ट है आ करवा करेवा अच्छी तरह से जाने जाते हैं किसके लिए? करेवा अच्छी तरह से जाने जाते हैं, याद बताएं करेवा। बीस नंबर प्रश्न जो है तो ये केसर की कृषि के लिए। पृथ्वी की सतह पर मौसम परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कारकों का पहचान कीजिए, इक्कीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है, तो ये आपका हो जाएगा दो और तीन, यानी कि पृथ्वी का परिक्रमण, प्रकिरण और पृथ्वी की अपनी ध्रुव, यानी परिक्रमण और ध्रुव पर झुकना, ये दोनों हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, बाईस नंबर देखेंगे, सागर तल पर वातावरण द्वारा कितना दबाव डाला जाता है, ये बात बताइए बाईस नंबर प्रश्न का, तो ये आपका हो जाएगा दस सौ तेरह पॉइंट टू फाइव मिली बार। निम्नलिखित में से कौन से दक्षिण पश्चिम मानसून की शुरुआत करता है? कौन सा करता है? तेईस नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, तो उष्ण कटिबंधीय पूर्वी धारा है। एक बात बता दें, अभी दरोगा का जो सेट चलेगा वह रेगुलर है, लेकिन एक सप्ताह तक अल्टरनेट चलेगा। जैसे आज डाला गया तो फिर कल नहीं परसों डाला जाएगा, आज डाला गया तो फिर कल नहीं परसों, इसी तरह अल्टरनेट चलेगा केवल एक सप्ताह। उसके बाद रेगुलर यदि आप लोगों का डिमांड रहा, आप लोगों का रुझान रहा तो चलेगा। कौन सा लौह और इस्पात संयंत्र जर्मन सहयोग से स्थापित किया गया था? चौबीस नंबर प्रश्न बताइए। तो राउरकेला, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, कौन सा राज्य थोरियम का सबसे बड़ा उत्पादक है? पच्चीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। तो थोरियम का सबसे बड़ा उत्पादक केरल इसमें दिया गया है। चलिए ठीक है, आ, आपका पच्चीस नंबर प्रश्न यहीं पे समा। आगे, यूरिया अमोनिया उत्पाद संयंत्र आधारित है, किस पर आधारित है? चलिए बताइए छब्बीस नंबर प्रश्न का। तो ये गैस ऊर्जा पर आधारित है। चलिए आगे देखते हैं। तो किसी भी प्रश्न में यदि आपको डाउट लगे तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। सत्ताईस है, यह किसका कथन था? मुझे पदार्थ दो और आ, प, मुझे पदार्थ दो और मैं इसे पूरी दुनिया का निर्माण कर दूंगा। मुझे पदार्थ दो मैं पूरी दुनिया का निर्माण कर दूंगा, इमैनुअल का ये था, यानी कि सी नंबर। चलिए अट्ठाईस आते हैं। खगोलविद के अनुसार ब्रह्मांड में आकाशगंगाओं की लगभग कुल संख्या एक सौ से दो सौ अरब, यानी कि ए नंबर आंसर हो जाएगा अट्ठाईस नंबर प्रश्न का। चलिए उनतीस देखते हैं। उनतीस में निम्नलिखित में से कौन सा आ, मिलान सही नहीं है? तो आपका स्लेट सेल सही है, यानी कि ए नंबर सही नहीं है, स्लेट बलुआ पत्थर, ए नंबर उनतीस का आंसर गलत होगा। तीस देखते हैं, निम्नलिखित ग्रहों में से किस पर सबसे छोटा दिन होता है? तो बुध पर सबसे छोटा दिन होता है। निम्नलिखित में से कौन सा देश भूबन भूभाग से घिरा हुआ है? यानी कि इकतीस नंबर प्रश्न, तीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया, इकतीस अब पूछा जा रहा है, बताइए। तो इकतीस नंबर हंगरी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, बत्तीस नंबर क्या कह रहा है? बत्तीस नंबर कह रहा है उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति के लिए आदर्श स्थितियां पाई जाती हैं, कहाँ पे पाई जाती है ये आपको बताना है। तो उष्णकटिबंधीय महासागरों के पश्चिम तटों पर। निम्नलिखित परिस्थितियों तंत्रों में से सबसे ज़्यादा प्राथमिक उत्पादन किसका है? तो ये आपका तैंतीस नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, आप भी आंसर कर सकते हैं। तो शैवाल तल और भित्ति का। चलिए आगे बढ़ते हैं, चौंतीस नंबर प्रश्न पर आते हैं। यदि आप भी बनाना बताना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। चलिए चौंतीस नंबर प्रश्न का आंसर आप लोग कीजिए। तो चौंतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में से कौन सा पेट्रोलियम के भंडारण में समृद्ध नहीं है? तो आप देख सकते हैं इसमें मोरक्को नहीं है, बाकी सभी है। जनहित याचिकाओं का संवैधानिक आधार क्या है? जनहित याचिकाओं का संवैधानिक आधार क्या है? तो न्यायिक विवर्धन यानी स्वप्रसार, यानी कि आपका न्यायिक विवर्धन यानी स्वप्रसार, यानी कि पैंतीस का सी आंसर सही है। चलिए छत्तीस नंबर में आते हैं।
कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के राष्ट्रपति और राज्य के राज्यपाल के लिए एक सदृश नहीं है, यानी कौन सा सदृश नहीं है इसे आपको बताना है। तो महाभियोग प्रक्रिया सदृश नहीं है, यानी राष्ट्रपति और राज्य के राज्यपाल के लिए दोनों कंबाइंड नहीं है, बाकी सब ठीक है। जिन राज्यों में द्विसदनात्मक विधानमंडल वहाँ विधान परिषद में मनोनीत सदस्यों का भाग कितना होगा, यानी जहाँ पे द्विसदनात्मक है वहाँ विधान परिषद में मनोनीत सदस्यों की संख्या कितना होगा, तो एक बट्टा कुल सदस्य का एक बट्टा सिक्स। याद रखेंगे, बहुत बार पूछा जाता है, थोड़ा सा इस प्रश्न को घुमाने का प्रयास किया गया। निम्नलिखित में से कौन सा कारक राज्यों पर केंद्र के बढ़ते हुए नियंत्रण के लिए उत्तरदायी है? अड़तीस नंबर प्रश्न आपको करना है। अड़तीस नंबर प्रश्न का आंसर होगा ये राज्यों में शक्ति के नेतृत्व का अभाव, दृढ़ दृढ़ दलीय अनुशासन, केंद्र पर राज्यों की वित्तीय निर्भरता, यानी कि एक दो तीन ये तीनों सही है। चलिए आगे देखते हैं। आ, अब आते हैं उनचालीस नंबर प्रश्न। किसी भी प्रकार का कोई समस्या हो तो ज़रूर कमेंट कमेंट बॉक्स में। यदि आप जीएस से किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं, जीएस तगड़ा करना है तो इसको भी देखते जाएंगे। ये नहीं कि ये केवल दरोगा के लिए उपयोगी है, सभी एग्जाम के लिए उपयोगी। पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत भारत में ग्राम शासन एक दृष्टता है, क्या है इसे बताना है उनचालीस नंबर प्रश्न को। तो ये प्रतिनिधित्व मूलक शासक का है। सॉरी सॉरी एक मिनट, ये दो ऑप्शन दिया गया है तो इसमें बताना है। तो पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत शासन एक दृढ़ता है, क्या है? उनचालीस नंबर प्रश्न आप लोगों को बताना है। तो आपका आंसर हो जाएगा एक और दो, यानी कि स्थानीय स्वशासन का और प्रतिनिधिक मूलक शासक का, दोनों होगा। नेक्स्ट प्रश्न आते हैं। प्रश्न है भारत का नियंत्रण और महालेखा परीक्षक एक मित्र, दार्शनिक और पथ प्रवर्तक के रूप में कार्य करता है कार्य करता है बताइए। चालीस नंबर प्रश्न का आंसर कर दिए, सार्वजनिक लेखा समिति के लिए बोला गया है इस बात को। इकतालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बजट का सही अर्थ प्रकट करता है, इसे आपको बताना है। इकतालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है। तो यह अनुमानित व्यय और राजस्व प्राप्ति के उपचार एवं संसाधनों का ब्यौरा है, ये प्रकट करता है। अगला है बयालीस नंबर, बयालीस बयालीस बोला गया संवैधानिक शासकों का अर्थ है, क्या अर्थ है ये आपको बताना है बयालीस नंबर प्रश्न को। तो आपका चारों सही है, यानी कि संवैधानिकों के प्रधान के अनुरूप शासन, विधि का शासन, नागरिक अधिकार, सी, सीमित शासन, ये चारों सही है। चलिए आगे देखें। नेक्स्ट है फोर्टी थ्री में लॉबिंग की कार्यशैली अपनाई जाती है। लॉबिंग की कार्यशैली अपनाई जाती है फोर्टी थ्री में बोलिए तो ये आपका होगा दबाव समूह द्वारा। नेक्स्ट है अध्यक्षनात्मक प्रणाली का कार्य सिद्धांत क्या होगा? जहाँ पे अध्यक्षनात्मक तंत्र होगा वहाँ का कार्य प्रणाली क्या होगा, फोर्टी फोर में पूछा गया, तो शक्तियों का पृथक्करण। चलिए अगला है फोर्टी फाइव में भारतीय संविधान में इनमें से किसका सर्वाधिक ऋणी है, किसका सर्वाधिक ऋणी है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो आपका हो जाएगा भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस सबसे ज़्यादा।
नेक्स्ट प्रश्न है छियालीस में, भारतीय संदर्भ में लोकतांत्रिक समाजवाद के सिद्धांत का समर्थक कौन था? इसे आपको बताना है छियालीस में, तो जवाहरलाल नेहरू। केपलर का द्वितीय नियम क्षेत्रीय वेग अचल रहता है, निम्नलिखित में से किस पर संरक्षण नियम के तुल्य है? सैंतालीस नंबर आप आंसर कीजिए, तो आप जानते हैं कि हो जाएगा कोणीय संवेग। नेक्स्ट प्रश्न है अड़तालीस नंबर, एक छोटा ठोस गोल्फ का गेंद श्यान द्रव में गिराया जाता है, यह अंततः एक समान वेग में चलता है जो कहलाता है, क्या कहलाता है? अड़तालीस नंबर प्रश्न आप बताएं, तो ये आपका सीमांत वेग कहलाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यानी कि अड़तालीस हो चुका है। आगे देखते हैं, आगे है उनचास में हंड्रेड प्रश्न होगा। पृथ्वी का द्रव्यमान एम तथा त्रिज्या आर है, व्यक्ति भूमध्य रेखा पर भारहीन महसूस करे, इसके लिए पृथ्वी का एक दिन कितना लंबा होना चाहिए? चलिए उनचास नंबर प्रश्न को आप बताइए, तो ये आपका हो जाएगा two pi root under R बट्टा जी, कैपिटल आर होगा और बट्टा में जी होगा। चलिए क्वेश्चन है, होंगसोंग आठ नामक एक नई विकसित हाइपरसोनिक मिसाइल का सफलपूर्वक परीक्षण किसने किया? इस बात को आप समझें और नाम से ही आप उत्तरी कोरिया लगाएंगे, न कि चीन लगाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, right livelihood award right livelihood award दो हज़ार इक्कीस दिल्ली स्थित किस संस्था को दिया गया? चलिए इक्यावन नंबर प्रश्न का आंसर कीजिए, तो एल I F E को दिया गया, लाइफ। नेक्स्ट है, शांति के क्षेत्र में दो हज़ार इक्कीस के नोबेल पुरस्कार हेतु नाम आ, नामित मारिया रासा किस देश से है? चलिए मारिया रासा को बताइए किस देश से है, तो फिलीपींस की है। वर्ष दो हज़ार इक्कीस हेतु शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार कितने वैज्ञानिकों को प्रदान किया गया? फिफ्टी थ्री। कितने वैज्ञानिकों को? तो ग्यारह वैज्ञानिकों को ये प्रदान किया गया। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। प्रश्न क्या है, टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप दो हज़ार इक्कीस टूर्नामेंट में सर्वाधिक रन किस सर्वाधिक रन किस बल्लेबाज ने बनाया? चौवन नंबर प्रश्न का आंसर कीजिए, तो सर्वाधिक बा, बाबर आजम। चलिए अगला है, आवर्त सारणी में परमाणु क्रमांक अड़तीस वाला तत्व उपस्थित होगा, किसमें उपस्थित होगा? पचपन नंबर, तो टू ए के समूह तथा पांचवें आवर्त में। चलिए छप्पन नंबर प्रश्न देखते हैं। छप्पन नंबर प्रश्न कह रहा है, इस्पात को रक्त तप्त ताप से निम्न ताप पर गर्म करके धीरे धीरे ठंड करने का प्रक्रिया क्या कहलाता है? छप्पन नंबर प्रश्न को आंसर कीजिए, तो एनेलीकरण। चलिए आंसर कीजिए, एनेलीकरण याद रखेंगे। H two S O two O seven किस औद्योगिक नाम है? H two S two O seven किस औद्योगिक का नाम है? संतावन नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, तो ये आपका हो जाएगा ओलियम का। नेक्स्ट है, सूत्री विभाजन नहीं होता है, किसमें सूत्री विभाजन नहीं होता है? अंठावन नंबर प्रश्न पूछा जाता है, जीवाणु में नहीं होता है, बाकी सभी में होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, सीप मोती किस वर्ग से संबंधित है? सीप मोती तो मोलस्का वर्ग से। कीट की पहचान अन्य जीवधारियों से उसके पास क्या होने से की जा सकती है? चलिए साठ नंबर प्रश्न कीजिए, तो तीन जोड़े टांग होती है, कीट के पास तीन जोड़े टांग होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, एक बीज के अंकुरण के लिए लिए यहाँ पे होगा एक बीज के अंकुलन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी तीन परिस्थिति सम, आ, सबसे महत्वपूर्ण है, क्या क्या होना चाहिए, ये आपसे इकसठ नंबर पूछा गया है। तो पानी होना चाहिए, उचित ताप और ऑक्सीजन होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपसे एक बात बताएं, जितने भी B S S C C G L विद्यार्थी हैं या B S S C inter level का वेट कर रहे हैं वो भी इस सेशन को जरूर अटेंड करें। चलिए आगे है, जीवों के द्विनाम पद्धति के दो घटक कौन से हैं? जीवों के द्विनाम पद्धति के दो घटक कौन से हैं? बासठ नंबर प्रश्न आपको करना है, तो वंश नाम और जाति विशेषण। नेक्स्ट है, पसीने का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? पसीने का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? तिरसठ नंबर पूछा जा रहा है, तो शरीर के ताप का नियंत्रण करना। चलिए चौंसठ नंबर में देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से समूह में केवल चालक तंत्रिकाएं हैं? चलिए आंसर कीजिए चौंसठ नंबर प्रश्न में, तो ये आपका ये डी नंबर हो जाएगा। अगला है, जब वृक्क कार्य करना बंद कर दे तो निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जमा होते हैं? जब वृक्क कार्य करना बंद कर देगा तो आपका रक्त में जनतंत्री अपशिष्ट पदार्थ जमा होने लगेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, छियासठ नंबर प्रश्न लेकर आ गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग है? किसी भी प्रकार का सुझाव चाहिए तो आप जरूर देंगे, जिगर होगा। निम्नलिखित में से उस विटामिन की कमी से हुए विकार का चयन करें जिसे मुंह, गले, पैर के निचले हिस्से एवं पैर के पंजों में लाल रंग के धब्बे उत्पन्न होते हैं। सड़सठ बताइए, तो ये आपका हो जाएगा पेलाग्रा रोग। माल्थस सिद्धांत मामले में यदि मजदूरी बढ़ती है तब इसका परिणाम होगा, क्या परिणाम होगा? अड़सठ पूछा जा रहा है, तो जनसंख्या में वृद्धि। चलिए आगे देखते हैं, उनहत्तर नंबर प्रश्न कह रहा है, बौद्धिक संपदा अधिकार व्यवस्था किस प्रबंधन करता है? कौन प्रबंधन करता है ये आपको बताना है उनहत्तर नंबर प्रश्न को, तो आपका डब्ल्यू टी ओ। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस समिति ने भारत में राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना की? तो शिवरामन समिति, यानी कि बी नंबर सत्तर का आंसर हो जाएगा। चलिए इकहत्तर देखते हैं, निम्नलिखित में से किस बाजार स्थिति में फर्म आपस में मूल्य निर्धारित और उत्पादन निर्णय में आत्मनिर्भर होती है? इकहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर कीजिए, तो अल्पाधिकार में। चलिए बहत्तर देखते हैं, बहत्तर क्या कह रहा है? बहत्तर कह रहा है, वह मुद्रा जो या तो बे बेहतर आय या प्रतिकूल परिस्थितियों के कारण एक देश से दूसरे देश में शीघ्रता से प्रभावित होती है वह क्या कहलाता है? बहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर करें तो गर्म मुद्रा। नेक्स्ट है, पाग मार्क तकनीक का प्रयोग किया जाता है। चलिए आंसर की एक मार्क नहीं, पाग मार्क। तिहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर करना है, तो ये विभिन्न वस्तुओं की जनसंख्या के आकलन के लिए किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तिहत्तर तक हो गया है। चौहत्तर में देखते हैं, हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन होगा यदि आज से शुरू कर देते हैं तो। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, क्या विचार करना है? चौहत्तर नंबर प्रश्न को बोल रहा है, तो केवल एक सही है, क्योटो उपसंधि वर्ष दो हज़ार पाँच से लागू हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में यूरो मापदंड किस वर्ष से लागू हुआ? भारत में यूरो मापदंड का शुरुआत किस वर्ष से हुआ? तो एक जून उन्नीस सौ निन्यानवे से। चलिए छिहत्तर नंबर आते हैं। क्वेश्चन है, पृथ्वी आयोग यानी the earth commission एवं पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय को बनाने की मंजूरी भारत सरकार ने किस वर्ष दी? पृथ्वी आयोग और पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय भारत वर्ष किस वर्ष दी है? तो ये आपका हो जाएगा नौ जून नौ मई दो हज़ार छह में ये मंत्रालय दोनों बना है। नेक्स्ट है I am D India के बारे में की स्थापना किस वर्ष हुई? India meteorological department government of India की स्थापना किस वर्ष हुई? सतहत्तर में आपसे पूछा गया है, तो सतहत्तर आपका हो जाएगा ए नंबर अठारह सौ पचहत्तर में। यदि एक जनसंख्या, देखिए अब यहाँ पे ये आपका हो गया मैथमेटिक्स देख लेंगे, पांच प्रश्न मैथमेटिक्स के होंगे। चलिए आगे आते हैं तिरासी नंबर। तिरासी में कह रहा है सुधा कोऑपरेटिव की स्थापना किस आई ए एस अधिकारी ने की थी? सुधा कोऑपरेटिव की स्थापना किस आई ए एस अधिकारी ने की थी? तो रामचंद्र सिन्हा जी के द्वारा किया गया था। चलिए आगे आते हैं। मैं जहाँ भी हूँ जगदीशपुर वहीं है, किसने कहा था? इसे आपको बताना है, तो ये तो कोई गलत नहीं कर सकता है, कुंवर सिंह के द्वारा कहा गया था, बाबू कुंवर सिंह जी के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है, वाईफाई सुविधा प्राप्त करने वाला छः हजारवा रेलवे स्टेशन कौन सा है? पचासी नंबर प्रश्न का आंसर करना है, तो ये आपका हो जाएगा हजारीबाग। नेक्स्ट है जी ए पेड जी जी पेड अभ्यास जी पैड अभ्यास दो हज़ार इक्कीस किन देश के में भाग लिया, कौन देश भाग लिया? छियासी को बताना है, तो बी और सी यानी कि आपका हो जाएगा मंगोलिया और बेलारूस ने भाग लिया था। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है निम्न में से कौन सा रेल लिंक भारत और बांग्लादेश के बीच नहीं है? ये सत्तासी नंबर आपसे पूछा जा रहा है, तो आपका हो जाएगा डी नंबर आंसर, उपयुक्त में से कोई नहीं यानी कि सभी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, थोड़ा सा धैर्य बना के देखेंगे तो बहुत ज़बरदस्त आपका जी एस हो जाएगा, बस आप ध्यान दें। चरण थ्री में सुनी बांध जल विद्युत परियोजना की क्षमता क्या होगी? चलिए अट्ठासी नंबर प्रश्न का आंसर कीजिए, तो ये तीन सौ बेरासी मेगा। मेटावर्स क्या है? मेटावर्स क्या है? नवासी नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, तो वर्चुअल स्पेस का एक सेट है। चर्चनामा के लेखक कौन है? नब्बे में पूछा गया है, तो आप चर्चनामा किस प्रदेश के इतिहास का वर्णन करता है ग्रंथ है? तो सिंध। नेक्स्ट है, उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का आरंभ कब से हुआ था? इक्यानवे में पूछा गया, तो यह मध्य पाषाण एवं नवपाषाण काल में। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन गठित की गई, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक तो सरदार भगत सिंह के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा जा रहा है, मेवाड़ के किस आ, राजा को पंद्रह सौ सत्ताईस में खानवा के युद्ध में बरा बाबर से बाबर ने हराया था? चलिए तिरानवे नंबर प्रश्न कीजिए, तो ये राणा सांगा। नेक्स्ट है, बंगाल तथा बिहार में अस्थायी बंदोबस्त लागू करने का श्रेय किसे जाता है? चौरानवे नंबर प्रश्न का आंसर कीजिए, तो ये आपका हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस को जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय रेल के दक्षिण मध्य मंडल में पहली बार लंबी दूरी की किस दो मालगाड़ी का सफलपूर्वक परिचालन हुआ? पंचानवे पूछा जा रहा है, तो ये त्रिशूल और गरुड़। सौर ऊर्जा का क्या स्रोत होता है? छियानवे नंबर पूछा गया है, तो सौर ऊर्जा का आपका नाभिकीय संलयन स्रोत होता है। संतानवे देखिएगा, धातु के एक खोखले ठोस आवेशित गोले के पृष्ठ से केंद्र की ओर जाने वाले विद्युत क्षेत्र हैं, क्या है ये बताना है संतानवे नंबर में, तो ये सभी जगह शून्य रहता है। लेसर का मूल आधार क्या है? अंठानवे में पूछा जा रहा है लेसर का, तो ये प्रेरित उत्सर्जन। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्या है, निम्न में से कौन सी गैस कृत्रिम श्वसन में प्रयोग की जाती है? चलिए निन्यानवे बताइए, तो इनमें से सभी हो जाएगा, ओ टू, हीलियम और एन टू सभी होगा। C A O C L two विरंजक क्षमता का कारण क्या है आप बताएं, तो कारण इसका है नवजात ऑक्सीजन। यदि आप किसी भी प्रकार का सुझाव देना चाहते हैं तो Exam Tour को सुझाव कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। यदि आपको लगे कि Exam Tour सही काम कर रहे हैं तो आप इसे जुड़कर और इसे सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।